दोस्तों नमस्कार और खैर मकदम करता हूं आपका अपने इस चैनल पर। दोस्तों सर्दियां आते ही जो एक मुख्य समस्या हमारे सामने आती है वो है रूखी त्वचा, फटी एड़ियाँ, रूखे सूखे हाथ और फटे होठ। हम सभी को सर्दियों में इस समस्या से जूझना ही पड़ता है। इससे बचने के लिए हम बाज़ार में मिलने वाले बॉडी लोशन को उपयोग में लाते हैं। कुछ बॉडी लोशन हानिकारक chemical से बने होते हैं और जो बॉडी लोशन वास्तव में फ़ायदा पहुंचाते हैं और अच्छी कंपनी द्वारा निर्मित होते हैं वो थोड़े कॉस्टली यानी महंगे होते हैं। ये फ़ायदा तो करते हैं लेकिन आम इंसान की जेब पर चोट भी करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर पर ही वैसलीन बना सकते हैं और वो भी बिना chemical के। तो चलते हैं अपनी video की तरफ। सबसे पहले हम एक मोमबत्ती लेंगे। हम सफ़ेद मोमबत्ती इस्तेमाल में लाएंगे, रंगीन मोमबत्ती में नहीं लेनी है क्योंकि इसमें जो रंग मिलाया जाता है वो एक तरह से chemical का ही काम करता है जो स्किन के लिए नुकसानदायक है, इसलिए हम सफ़ेद मोमबत्ती ही लेंगे। अगले स्टेप में हम मोमबत्ती को बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। देखिए इस तरह से। आप इसे बड़े टुकड़े भी ले सकते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि बिल्कुल इतने बड़े टुकड़े ही चाहिए, तो आप इसे बड़े टुकड़े भी ले सकते हैं थोड़ा। और अगले जो हमें चीज़ चाहिएगी वो है सरसों का तेल। ये देखिए इतनी मात्रा में आप ले सकते हैं दोस्तों। मुझे 20 दिन के लिए बनानी है ये वैसलीन, तो मैंने इतनी मात्रा में लिया है। आप कम ज़्यादा मात्रा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब गैस ऑन करेंगे हम। यहाँ पर हमें तेल को थोड़ा गर्म करना है। तकरीबन पाँच मिनट के बाद आपका तेल गर्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा धुएं उठने शुरू हो चुके हैं। और ये देखिए यहाँ पर अब जो हमें मोमबत्ती के टुकड़े हैं वो हमें इसमें डालने हैं। तेल गर्म हो गया है दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ये मेल्ट हो जाएगी, इसमें पिघल जाएगी मोमबत्ती जो है सरसों के तेल में। ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसमें, दो से तीन मिनट के अंदर ही आपको रिजल्ट मिल जाएगा इसका। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर पिघलनी शुरू हो गई है मोमबत्ती। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर मोमबत्ती पूरी तरह से पिघल गई है। अब आपको देखिए यहाँ पर दो एसेंशियल ऑयल दिख रहे होंगे, एक तो लेवेंडर फ्लेवर है, दूसरा जो है चंदन फ्लेवर है। तो आप कोई सा भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, ये एक ऑप्शनल है, आप चाहें तो इन चीज़ों को इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये केवल खुशबू देने के काम आता है, तो ऐसा नहीं कि आपको इस्तेमाल करना ही करना है। मैं यहाँ पर चंदन फ्लेवर इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये सिर्फ ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी, आप डालना चाहें या नहीं डालने, वो आपकी मर्ज़ी है। यहाँ दस से पंद्रह बूंद मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ इसकी। ये सिर्फ खुशबू देने का काम करता है, ऐसा कुछ नहीं कि इसी के कारण ही आपकी वैसलीन अच्छी बनेगी, ऐसा नहीं है, वो आपकी मर्ज़ी के ऊपर है।
इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसकी खुशबू अच्छे से इसमें मिल जाए। अब हम एक यहाँ पर शीशी ले रहे हैं, खाली बोतल ले रहे हैं। आप इसमें भर सकते हैं, आप प्लास्टिक के किसी भी डिब्बे में भर के रख सकते हैं इसे, किसी भी चीज़ में आप स्टोर कर सकते हैं जिसमें आप चाहें। यहाँ पर तेल ठंडा हो गया है, अब इसे हम बोतल में भर लेंगे। अब हम इसे फ्रिज में तकरीबन 20 मिनट के लिए रख देंगे। 20 मिनट के बाद मैंने इसे फ्रिज में से निकाल लिया है। अब इसकी कंडीशन देखेंगे कैसी बनी है, तो मैं आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ इसे। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है और ये बहुत ही अच्छी बनी है। मैं आपको उम्मीद दिला सकता हूँ इस चीज़ की कि जो आप मार्केट में इस्तेमाल करते हैं, मार्केट से लाई हुई चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, वो केमिकल वाली चीज़ों से बहुत बेहतर है ये। आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपका, आपको इसका लाभ ज़रूर दिखाई देगा। दोस्तों, इसे एक बार ज़रूर आजमा कर देखें। मुझे नहीं लगता कि इसमें इतना ज़्यादा हमें कुछ कॉस्ट लगानी पड़ी है, बहुत ही सस्ता है, बहुत ही चीप है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें और अपने अनुभव ज़रूर शेयर करें, कमेंट करें और वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें और शेयर करना ना भूलें। अगली video में जल्द से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार। हंसते रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए। आपका दिन शुभ हो।